नमस्कार दोस्तो क्विक इन्फोर्मेशन में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने वाटसब में पेमेंट मेथड को कैसे इनेबल कर सकते हैं दोस्तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि इंडिया में WhatsApp payment को अप्रूवाइ मिल चुका है और ये service इंडिया में शुरू भी हो चुका है ऐसे में दोस्तो अगर आपके WhatsApp में payment का option अगर नहीं आता है तो आप अपने Play Store पर जाकर के WhatsApp को update कर लें अगर update करने के बाद भी अगर ये features आपके WhatsApp नहीं आता है तो दोस्तो आप इसे चेक करते रहे हैं जब भी अपडेट आएगा आप इसे अपडेट कर लें और आपके WhatsApp में भी payment का option आ जाएगा तो दोस्तो चलिए फटा-फटा हम WhatsApp payment को इनेवल करते हैं तो दोस्तो वाटसाप payment को इनेवल करने के सबसे पहले आ तो आप देख सकते हैं कि मेरे यहां पर एक State Bank India का एक मेरा account यहां पर link है तो चलिए फटा-फट पहले हम इसे remove करेंगे उसके बाद हम एक नया ID को हम यहां पर add करेंगे तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो bank account है वो यहां से remove हो चुका है अब एक नया bank account हम कैसे यह एड करते हैं तो द्वस्तों आप देख सकते हैं यहां पर एक payment method का एक option है और निचे एक new payment का गिरिन का का एक option है तो दोस्तो सबसे पहले आप एक एड क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपके सामने इंडिया में जितने भी bank है उसमी का लिश्ट आपके सामने यहां प भी कर सकते हैं या आप उपर सर्च में जा करके सर्च भी कर सकते हैं तो दुस्तों हम्बार दोस्तों अब करेंगे उसके बाद दोस्तों इसे हम अपने नंबर से वेरिफाई करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारा जो सेट अप है ओ कम्प्लेट हो चुका है तो हम इसे यहां पर डन कर देंगे तो दोस्तों मैंने अपना फोन में UPI पहले से बनाया हुआ है जैसे फोन पे गूगल पे इस ताप का UPI मैंने बनाया हुआ है इसलिए मुझे बाकी प्रोसेस करने की कोई ज्रोत नहीं पड़ी लेकिन दोस्तों अगर आप पहली बार UPI बनाते हैं यानि कि आपके पास फोन पे गूगल पे या कुछ भी नहीं है तो दोस्तों आपके आपसे आपका ATM का लास्ट चार डिजिट या छे डिजिट का नंबर मांगा जाएगा उसकी बाद दोस्तों आपका एकस्पारे डेट मांगा जाएगा उसकी बाद आप अपना एक नया UPI PIN बना सकते हैं जैसे कि अगर आप पेटियम बेंक यूज करते हैं तो दोस्तों पेटियम बेंक में जो एक डेट कार्ड मिलता है उस डेट कार्ड का आपको लास्ट का छे नंबर डालना होता है उसकी बाद दोस्तों आपको अपना एक नया UPI PIN बनाना पड़ता है तब ही अप उसी PIN से अपने payment को successful कर पाएंगे तो दोस्तों payment करने के लिए सबसे पहले आप यहां पर payment method भाजाएंगे जैसा कि हमने अपना bank account link किया हुआ है तो दोस्तों उसके बाद आप अपना यहां देख सकते हैं कि ओपर आपका नाम so हो रहा है उसके बाद आपके सामने एक right share में QR code का एक option है इस पर दोस्तो कोई scan करके आपको payment send कर सकता है या दोस्तो आपका UPI pin यहाँ पर so होगा उस UPI pin से भी आपको कोई WhatsApp payment bank में आपको कोई money transfer कर सकता है और दोस्तो अगर आपके contact list में कोई ऐसा number है जो WhatsApp payment यूज़ करता है तो आप दोस्तो नीचे new payment पर click करेंगे उसकी बाद उस व्यक्तिक को direct number से भी पैसा transfer कर पाएंगे और दोस्तो अगर आपको किसी को payment करना है तो दोस्तो आप direct QR code scan कर रहे के भी payment कर सकते हैं तो दोस्तो QR code scan करने के लिए सबसे पहले आपको यह payment वाले option में देखेंगे कि आप right head में एक three dot का option मिलेगा है इस पर आप click करेंगे तो आपके सामने scan QR code का एक option भी मिलता है इस पर जैसे ही आप click करेंगे तो आप QR code को भी अच्छी तरह से scan करके payment कर सकते हैं तो दोस्तो इस तरह से आप अपने WhatsApp में WhatsApp payment bank को add कर सकते हैं दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर सकते हैं चैनल पर पहले बार आया है तो आप चैनल को subscribe कर लें क्योंको दोस्तो मैं आपके लिए इसी तरह के वीडियो लाता रहता हूँ तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए good bye